यूपी board practical exam होने ही वाले हैं। Practical exam में Viva होता है और Viva में एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है। तो Viva के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज लेकर आए हैं। Practical Viva सीरीज का पहला वीडियो है आज, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है,
पराग कणों का निर्माण कहाँ होता है? तो पराग कणों का निर्माण पुष्प के परागकोश में अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप होता है। फिर अगला प्रश्न है, पराग कण के चारों ओर कितनी भित्तियां होती हैं? अगर एक पराग कण को देखा जाए तो उसके चारों ओर कितनी लेयर होती हैं? तो दो लेयर होती हैं, एक बाह्य चोल, दूसरी अंतःचोल। फिर अगला प्रश्न है, पराग नलिका परागकण के किस भाग से विकसित होती है? तो पराग नलिका जो विकसित होती है तो परागकण के अंतः भाग से या अंतः भित्ति से विकसित होती है। अगला प्रश्न है, पराग नलिका के शीर्ष पर क्या होता है? पराग नलिका के शीर्ष पर एक नलिका केंद्रक तथा एक जनन केंद्रक होता है। मैंने आप लोगों को जब वीडियो फुल बताया था पराग नलिका पर या पराग कोश पर, तो उसमें आप लोगों को समझाया था कि पराग नलिका जब बनती है तो उसमें दो केंद्रक होते हैं, एक नलिका केंद्रक यानी नलिका को बढ़ाने वाला वृद्धि केंद्रक कहलाता है और एक जनन केंद्रक होता है। फिर अगला प्रश्न है, जनन कोशिका का क्या कार्य है? तो इसमें दो नर युग्मकों का निर्माण होता है। जनन कोशिका का क्या कार्य होता है? इसमें दो नर युग्मक इससे बनते हैं। फिर अगला प्रश्न है, पुष्प में पराग कणों का अंकुरण कहाँ होता है? पुष्प में पराग कण कहाँ अंकुरित होते हैं? तो मैंने आप लोगों को बताया था कि पुष्प में पराग कणों का अंकुरण वर्तिकाग्र पर होता है। जब फूल की संरचना आपको बताया था उसमें समझाया था। फिर अगला प्रश्न है, पराग अंकुरण के बाद पराग नली का वृद्धि मार्ग क्या कहलाता है? जो अंकुरित हो जाता है तो पराग नली बनती है, पराग नली किसके माध्यम से जाती है? तो वर्तिका के माध्यम से। ऊपर वर्तिकाग्र होता है, फिर जो नीचे डंडी नुमा होती है उसे वर्तिका कहा जाता है। फिर अगला प्रश्न है, बालू मिट्टी में किस प्रकार के पौधे उगते हैं? यानी बलुई मिट्टी जो होती है उसमें किस प्रकार के पौधे उगते हैं? तो बालू मिट्टी में छोटे मरुस्थलीय पौधे उगते हैं। फिर अगला प्रश्न है, समोद्भिद पौधों की संख्या किस मिट्टी में अधिक होती है? समोद्भिद पौधों की संख्या बताना है किस मिट्टी में अधिक होती है। तो समोद्भिद पौधों की संख्या चिकनी दोमट मिट्टी में अधिक होती है, यानी क्ले लोम जो होता है उसमें इन पौधों की संख्या अधिक होती है। अगला प्रश्न है, एलीलोपैथी क्या है? एलीलोपैथी किसे कहते हैं? तो कुछ पौधों द्वारा स्रावित पदार्थ इनके समीप उगने वाले पौधों की वृद्धि को रोक देते हैं, उसे ही एलीलोपैथी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, मरुद्भिद पौधों के उदाहरण हैं, यानी ऐसे पौधे जो मरुस्थल में उगते हैं। ऐसे कौन कौन से पौधे हैं उस जगह पर उगते हैं जहां पर पानी की कमी होती है? तो नागफनी, मदार, यूफोर्बिया, पीली कटेली आदि ये हैं जो मरुद्भिद पौधे होते हैं या मरुस्थल में उगने वाले पौधे होते हैं। अगला प्रश्न है, खेती के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त है?
खेती करने के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त होती है, प्रश्न पूछा जा सकता है। तो खेती के लिए दोमट या लूम उपयुक्त होती है। दोमट मिट्टी या लूम मिट्टी आप कह सकते हो, क्योंकि यह बालू और चिकनी मिट्टी का मिश्रण होती है, इसलिए यह खेती के लिए उपयुक्त होती है। अगला प्रश्न है, सहजीवन का उदाहरण बताइए। तो मटर के पौधे तथा उनकी जड़ों में उपस्थित नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीवाणु सहजीवन का अच्छा उदाहरण है। यानी जो राइजोबियम जीवाणु होता है ये सहजीवी जीवाणु होता है। अगला प्रश्न है, पीएच क्या है? तो पीएच वास्तव में किसी विलयन की अम्लीयता व क्षारीयता को प्रदर्शित करने का मात्रक होता है और इसका पूरा नाम आपको बता दें पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन होता है, यानी यह हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न है, हाइड्रा कहाँ पाया जाता है? हाइड्रा, तो हाइड्रा अलवणीय जल में पाया जाता है। ऐसा जल जो अलवणीय होता है, लवणीय नहीं होता है, नमकीन नहीं होता है, ऐसे जल में हाइड्रा पाया जाता है। अगला प्रश्न है, अलवणीय पानी में पाए जाने वाले दो शैवालों के नाम बताइए, यानी ऐसे शैवाल जो अलवणीय जल में पाए जाते हैं, तो स्पाइरोगायरा और वालवॉक्स, ये दो शैवाल हैं जो अलवणीय जल में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, समिष्टि से क्या अभिप्राय है? एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में एक ही जाति के सदस्यों का समूह समिष्ट कहलाता है। अगला प्रश्न है, जैवीय समुदाय से क्या अभिप्राय है, यानी बायोटिक कम्युनिटी किसे कहा जाता है? तो एक ही वातावरण में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले पौधों, जंतुओं एवं सूक्ष्म जीवों के विभिन्न जाति समूह जैवीय समुदाय या बायोटिक कम्युनिटी कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, समिष्टि एवं समुदाय में क्या अंतर है, यानी एक प्रमुख अंतर बताना है। तो एक ही जाति के सदस्यों का समूह समिष्टि कहलाता है, अभी मैंने बताया था आपको, एक ही जाति के सदस्यों का समूह समिष्टि कहलाता है, जबकि समुदाय में पौधों व जंतुओं की विभिन्न जातियां पाई जाती हैं, यानी पौधे भी और जंतु भी, इनकी विभिन्न जातियां अलग अलग प्रकार की जातियां पाई जाती हैं। ये हो गया समुदाय। और समिष्टि क्या है, एक ही जाति के सदस्य होंगे, तो ऐसे समूह को समिष्टि कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कोशिका विभाजन किसे कहते हैं, यानी सेल डिवीजन किसे कहा जाता है? Viva में बहुत इंपॉर्टेंट सा प्रश्न है, पूछा जा सकता है। तो मातृ कोशिका से संतति कोशिकाओं के निर्माण को कोशिका विभाजन कहा जाता है, यानी एक मातृ कोशिका से दो कोशिकाएं जब बनती हैं, या कह लीजिए कि एक कोशिका से जब दो कोशिकाओं का निर्माण होता है तो उसे ही कोशिका विभाजन कहा जाता है। अगला प्रश्न है, समसूत्री विभाजन कहाँ होता है, यानी माइटोसिस डिवीजन कहाँ पर होता है? तो समसूत्री विभाजन प्राणियों में वृद्धि भागों की कोशिकाओं में होता है। तो समसूत्री विभाजन अथवा माइटोटिक डिवीजन कहाँ होगा? वृद्धि भागों में, जहां पर कोशिकाएं वृद्धि करती रहती हैं, बढ़ती रहती हैं। फिर अगला प्रश्न है, गुणसूत्र किस स्टेन से रंग ग्रहण करते हैं, यानी ऐसा कौन सा स्टेन है जिससे रंगा जाता है? तो गुणसूत्र एसीटोकार्मिन से गहरा लाल स्टेन लेते हैं। अगला प्रश्न है, समसूत्री विभाजन का क्या महत्व है? जो समसूत्री विभाजन है, माइटोटिक डिवीजन है, इसका क्या महत्व है, इंपॉर्टेंस क्या है इसका? तो समसूत्री विभाजन से प्राणियों में वृद्धि होती है। अगला प्रश्न है, समसूत्री विभाजन में एक कोशिका से कितनी पुत्री कोशिकाएं बनती हैं?
अब याद रखेंगे आप, समसूत्री विभाजन में दो पुत्री कोशिकाएं बनती हैं, तो बताएंगे समसूत्री विभाजन में एक कोशिका से दो पुत्री कोशिकाओं का निर्माण होता है, जबकि अर्धसूत्री विभाजन में चार पुत्री कोशिकाएं बनती हैं। अगला प्रश्न है, प्याज के मूलाग्र को समसूत्री कोशिका विभाजन के लिए क्यों चुना जाता है? तो प्याज के मूलाग्र को समसूत्री कोशिका विभाजन के लिए क्यों चुना गया? क्योंकि इसमें जो कोशिकाएं होती हैं उनको पृथक करना आसान है, कोशिका विभाजन को अच्छी तरह से देखा जा सकता है, इसीलिए प्याज के मूलाग्र को चुना गया। अगला प्रश्न है, समसूत्री विभाजन के अध्ययन के लिए प्याज के मूलाग्र शीर्ष को किस समय एकत्रित किया जाता है? प्रातः काल छह से सात बजे के करीब, यानी सुबह सुबह इसको एकत्रित किया जाता है। फिर अगला प्रश्न है, मूलाग्र शीर्ष को काट कर फॉर्मेलिन एसिटो एल्कोहल में क्यों स्थिर रखा जाता है, यानी एफ ए ए में क्यों रखते हैं? तो इसे मूलाग्र शीर्ष की कोशिकाएं मृत हो जाती हैं। इसमें रखने से क्या होता है कि जो मूलाग्र शीर्ष की कोशिकाएं हैं, जो सेल्स हैं, वो मर जाती हैं, मृत हो जाती हैं और उनमें विभाजन दशा उसी अवस्था में रुक जाती है, इसीलिए इसे एफ ए ए या फॉर्मेलिन एसिटो एल्कोहल में रखा जाता है। अगला प्रश्न है, किस प्रावस्था में गुणसूत्र कोशिका के मध्य में व्यवस्थित होते हैं? तो मध्यावस्था प्रावस्था में, यानी मेटाफेज स्टेज में गुणसूत्र कोशिका के मध्य में व्यवस्थित होते हैं, बीच में आते हैं या सेंटर प्लेट पर आते हैं। अगला प्रश्न है, पश्चावस्था या पश्चावस्था प्रावस्था की विशेषताओं को बताइए। तो पश्चावस्था प्रावस्था या इसे एनाफेज स्टेज कहा जाता है में संतति गुणसूत्र विपरीत ध्रुवों पर पहुंच जाते हैं, यानी अलग-अलग विपरीत ध्रुवों पर इकट्ठा हो जाते हैं। अगला प्रश्न है, अर्ध गुणसूत्र या क्रोमेटिड्स जिसको कहा जाता है, अर्ध गुणसूत्र क्या है? तो प्रत्येक गुणसूत्र दो सूत्रों का बना होता है जिन्हें अर्ध गुणसूत्र कहा जाता है। अगला प्रश्न है, एक गुणसूत्र के दोनों अर्ध गुणसूत्र परस्पर कहाँ जुड़े होते हैं? एक गुणसूत्र जो है उसके दोनों अर्ध गुणसूत्र कहाँ जुड़ते हैं? तो सेंट्रोमियर पर जुड़ते हैं। तो दोनों अर्ध गुणसूत्र गुणसूत्र बिंदु अथवा अंग्रेजी में कहें सेंट्रोमियर पर आपस में जुड़े होते हैं। अगला प्रश्न है, सूत्री विभाजन की किस अवस्था में गुणसूत्र अधिक साफ दिखाई देते हैं? यानी ऐसी कौन सी अवस्था है जिसमें गुणसूत्र बिल्कुल स्पष्ट दिखाई देते हैं? तो मध्यावस्था या मेटाफेज में गुणसूत्र एकदम स्पष्ट दिखाई देते हैं। अगला प्रश्न है, सूत्री विभाजन की पश्चावस्था में अर्ध गुणसूत्र यानी किस आकृति के दिखाई देते हैं? तो सूत्री विभाजन की पश्चावस्था में अर्ध गुणसूत्र वी, यू या एल आकार के दिखाई देते हैं। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, सबसे कम अवस्था किस अवस्था की होती है, यानी सबसे कम समय किस अवस्था में लगता है? तो पश्चावस्था या एनाफेज में सबसे कम समय लगता है। फिर अगला प्रश्न है, केंद्रक विभाजन के अंतिम अवस्था का नाम बताइए, यानी ऐसी अवस्था का नाम जिसमें केंद्रक विभाजन होता है, तो अंत्यावस्था में केंद्रक का विभाजन होता है। अगला प्रश्न है, मानव में लार कहाँ उत्पन्न होती है? तो मानव में मुख गुहा में उपस्थित लार ग्रंथियों के द्वारा लार उत्पन्न होती है, यानी जो सलाइवरी ग्लैंड्स होती हैं उनके द्वारा लार निकलती है। अगला प्रश्न है, भोजन में स्टार्च की प्रमुख स्रोत क्या हैं? गेहूं, चावल, आलू, मक्का आदि स्टार्च के प्रमुख स्रोत होते हैं।
चलिए अब डीएनए से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जान लेते हैं।
डीएनए का पूरा नाम बताइए। तो डीएनए का पूरा नाम डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। अगर पूछा जाए आरएनए का पूरा नाम तो बताएंगे राइबोन्यूक्लिक एसिड। अगला प्रश्न है, डीएनए कोशिकाओं में कहाँ पाया जाता है? तो डीएनए कोशिकाओं के केंद्रक में पाया जाता है और केंद्रक के अतिरिक्त माइटोकॉन्ड्रिया, हरित आदि में भी मिलता है, लेकिन मुख्य रूप से केंद्रक में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, न्यूक्लिक अम्ल कितने प्रकार के होते हैं? तो न्यूक्लिक अम्ल दो प्रकार के होते हैं, डीएनए और आरएनए। अगला है, न्यूक्लिक अम्ल की खोज किसने की? तो फ्रेडरिक मेसर ने न्यूक्लिक अम्ल की खोज की थी। अगला प्रश्न है, डीएनए में कितने सूत्र होते हैं? डीएनए में कितने सूत्र होते हैं? तो डीएनए में दो सूत्र होते हैं, द्विकुंडली होता है, तो डीएनए डबल हेलिक्स होता है। अगला प्रश्न है, एक सूत्रीय न्यूक्लिक अम्ल का नाम बताइए। तो एक सूत्रीय न्यूक्लिक अम्ल का नाम आरएनए है। अगर पूछा जाए कि द्विसूत्रीय न्यूक्लिक अम्ल का नाम, तो द्विसूत्रीय न्यूक्लिक अम्ल का नाम डीएनए बताएंगे। अगला प्रश्न है, डीएनए के द्विचक्राकार संरचना किसने प्रस्तावित की थी या किसने दिया था? तो वाटसन एवं क्रिक ने डीएनए की द्विकुंडली या डबल हेलिक्स की संरचना दी थी। अगला प्रश्न है, डीएनए की संरचनात्मक इकाई को क्या कहते हैं? यानी इसकी जो संरचना मेन होती है उसकी इकाई को क्या कहा जाता है? तो न्यूक्लियोटाइड कहा जाता है। अगला प्रश्न है, डीएनए में कौन सी शर्करा होती है? डीएनए में कौन सी शुगर होती है? तो डीएनए में डीऑक्सीराइबोज शर्करा या शुगर होती है, डीऑक्सीराइबोज शर्करा। अगला प्रश्न है, डीएनए में पाए जाने वाले प्यूरीन बेसों के नाम बताइए। प्यूरीन बेस के नाम बताना है, तो प्यूरीन बेस दो होते हैं, एडिनिन और ग्वानिन, ये प्यूरीन बेस होते हैं। अगला प्रश्न है, आरएनए में कौन से पिरामिडीन बेस पाए जाते हैं? तो आरएनए में साइटोसिन तथा यूरेसिल पाया जाता है और आरएनए में थायमिन के स्थान पर यूरेसिल होता है, बाकी सारे वही होते हैं। इसलिए आरएनए में पायरिमिडिन बेस बताया गया है, तो इसमें साइटोसिन और यूरेसिल होगा। अगला प्रश्न है, डीएनए के दोनों सूत्रों में विभिन्न बेसों के चार जोड़े बताइए। नाइट्रोजन बेसेस होते हैं, इनके चार जोड़े कौन-कौन से होंगे? A double bond T, C triple bond G, यानी जो साइटोसिन होता है ग्वानिन से ट्रिपल बांड से जुड़ता है, और जो एडेनिन होता है ये थायमिन से डबल बांड से जुड़ता है। तो ऐसे ही टी डबल बांड ए हो जाएगा और जी ट्रिपल बांड सी हो जाएगा। आते हैं अगले प्रश्न पर, परागण की परिभाषा बताइए। परागण किसे कहते हैं, यानी पॉलिनेशन किसे कहते हैं? तो पराग कणों का पुष्प के परागकोशों से निकलकर दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र तक पहुंचना ही परागण कहलाता है। तो बताया गया है पुष्पों के परागकोश से मुक्त परागकणों का उसी पुष्प के या उसी जाति के दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया परागण कहलाती है। तो सीधी सी भाषा में हम कहेंगे कि पराग कणों का वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया ही परागण कहलाता है या पॉलिनेशन कहलाता है। अगला प्रश्न है, मक्का में किस प्रकार का परागण होता है? तो मक्का में या मैज में वायु परागण होता है, वायु परागण। अगला प्रश्न है, दो कीट परागित पुष्पों के नाम लिखिए। तो सैल्विया और अंजीर, इसमें कीट परागण होता है। अगला प्रश्न है, अंजीर में किस प्रकार का पुष्पक्रम होता है? अगर पूछा जाए पुष्पक्रम किस प्रकार का होता है तो बताएंगे अंजीर में उदम्बरु पुष्पक्रम होता है। उदम्बरु को अंग्रेजी में हाइपंथोडियम बोला जाता है। अगला प्रश्न है, वायु द्वारा परागित पुष्पों में दो विशेषताएं बताइए। तो वायु द्वारा परागित पुष्पों में परागकण छोटे व हल्के होते हैं तथा संख्या में अधिक होते हैं। क्योंकि छोटे और हल्के होंगे तभी तो उड़ पाएंगे हवा में, और संख्या में अधिक होंगे क्योंकि तमाम सारे जो होते हैं बिखर जाते हैं, मिट्टी में खराब हो जाते हैं, इसलिए संख्या में अधिक भी होते हैं। अगला प्रश्न है, कीट परागण के लिए पुष्पों में दो विशेषताएं बताइए। कीट के परागण के लिए पुष्पों में दो विशेषताएं बताना है। तो कीटों के द्वारा परागित होने वाले पुष्पों में मकरंद उत्पन्न होता है और पुष्प सुगंधित तथा चटकीले रंग के होते हैं। यानी कीट को आकर्षित करना है तो उसमें शहद या मकरंद होना चाहिए ताकि कीट खाने के लिए आए, और पुष्प सुगंधित होगा, खुशबू देगा, तभी कोई कीट उसके पास आएगा, और चटकीला रंग यानी दूर से ही दिखाई देगा तभी तो वहां पर आ पाएगा, इसलिए ये विशेषताएं होना चाहिए। अगला प्रश्न है, किसी पुष्प में नर व मादा जननांगों के नाम बताइए। पुष्प में नर जनन अंग पुमंग होता है या एंड्रोसियम होता है, और मादा जनन अंग जायांग होता है या गायनोसियम अथवा कार्पल होता है। अगला प्रश्न है, परागण कितने प्रकार का होता है, यानी टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन बताना है। तो परागण दो प्रकार का होता है, स्वपरागण और परपरागण, यानी सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन। अगला प्रश्न है, वर्तिकाग्र क्या है? वर्तिकाग्र तो अंडप के शीर्ष को वर्तिकाग्र कहा जाता है। जो जायांग होता है या गायनोशियम होता है उसके ऊपर का भाग जो होता है जिस पर परागकण आकर ठहरता है उसे ही वर्तिकाग्र कहा जाता है। अगला प्रश्न है, जायांग के कितने भाग होते हैं, यानी गायनोशियम के भाग बताना है। तो जायांग के तीन भाग होते हैं, वर्तिकाग्र, वर्तिका तथा अंडाशय। अगला प्रश्न है, बीजांड कहाँ स्थित होता है? तो बीजांड अंडाशय में स्थित होता है, यानी बीजांड कहाँ होते हैं तो अंडाशय में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, निषेचन क्रिया से आप क्या समझते हैं?
नर युग्मक तथा मादा युग्मक के संयुक्त होकर युग्मनज बनाने की क्रिया को निषेचन कहा जाता है। यानी जब नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में मिल जाते हैं और जायगोट का निर्माण होता है या युग्मनज बनता है तो उसे ही निषेचन कहा जाता है या फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। नर युग्मकोद्भिद तथा मादा युग्मकोद्भिद क्या हैं? तो परागकण नर युग्मकोद्भिद होता है। जो परागकण है, जो पॉलन ग्रेन है, ये नर युग्मकोद्भिद होता है। और जो भ्रूणकोश होता है ये मादा युग्मकोद्भिद होता है। अगला प्रश्न है, पुष्प में अगुणित रचनाएं कौन सी हैं? पुष्प में अगुणित रचनाएं या एन रचनाएं कौन सी होती हैं? तो परागकण तथा भ्रूणकोश अगुणित रचनाएं होती हैं।
चलिए अब मानव जनन से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख लेते हैं।
मानव में मादा युग्मक तथा नर युग्मक का निर्माण कहाँ होता है? तो इसका आंसर होगा, मानव में मादा युग्मक व नर युग्मकों का निर्माण क्रमशः अंडाशय व वृषण में होता है। यानी जो मादा युग्मक है इसका निर्माण कहाँ होगा? अंडाशय में होगा। और जो नर युग्मक होता है इसे शुक्राणु कहते हैं, तो शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है, यानी नर युग्मक का निर्माण वृषण में होगा। अगले प्रश्न पर, वृषण के चारों ओर स्थित खोल को क्या कहते हैं? वृषण के चारों तरफ जो खोल होता है उसे क्या कहा जाता है? तो चारों ओर स्थित खोल को श्वेत कंचुक या ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया स्तर कहा जाता है। ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया स्तर कहते हैं उसे। अगला प्रश्न है, शुक्रजनन नलिकाएं कहाँ पाई जाती हैं? शुक्रजनन नलिकाएं वृषण में पाई जाती हैं। अगला प्रश्न है, वृषण में शुक्राणु निर्माण की क्रिया को क्या कहते हैं? तो वृषण में शुक्राणु निर्माण की क्रिया शुक्रजनन कहलाती है। शुक्रजनन को अंग्रेजी में स्पर्मेटोजेनेसिस बोला जाता है। अगर यहीं पर प्रश्न पूछा जाता कि अंडाणु निर्माण की क्रिया को क्या कहा जाता है या अंडे बनने की क्रिया को क्या कहते हैं, तो अंडजनन कहा जाता है। शुक्राणु बनने की क्रिया शुक्रजनन बताया गया है, तो अंडे बनने की क्रिया अंडजनन कहलाएगी और शुक्रजनन को स्पर्मेटोजेनेसिस कहा जाता है अंग्रेजी में। इसी प्रकार से अंडजनन को क्या कहा जाएगा? ऊजेनेसिस कहा जाता है। सर्टोली की कोशिकाएं कहाँ होती हैं और इनका क्या कार्य होता है? तो सर्टोली की कोशिकाएं शुक्रजनन नलिकाओं के अंदर पाई जाती हैं और इनका कार्य क्या होता है? तो इनका कार्य विकासशील जननिक कोशिकाओं को अवलंबन, सुरक्षा और पोषण प्रदान करना होता है। आते हैं अगले प्रश्न पर, एक्रोसोम किसे कहते हैं? तो शुक्राणु में सिर के ऊपर एक टोपी जैसी रचना होती है। जो मनुष्य का शुक्राणु होता है उसमें जो हेड होता है, सिर होता है, सिर के ऊपर एक टोपी जैसी रचना होती है, उसे ही एक्रोसोम कहा जाता है। आते हैं अगले प्रश्न पर, शुक्राणु जनन के अतिरिक्त वृषण का क्या कार्य है? मतलब शुक्राणुओं के बनाने के अलावा वृषण का और क्या कार्य है? तो शुक्राणु जनन के अतिरिक्त वृषण का कार्य नर हार्मोन्स का निर्माण करना है, यानी नर जनन हार्मोन्स को बनाना है। कुल मिलाकर के जो नर जनन हार्मोन्स होते हैं इनसे द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास होता है। और द्वितीयक लैंगिक लक्षण क्या हैं? जैसे दाढ़ी मुस्काना, कंधे चौड़े होना, ये सब क्या होते हैं? द्वितीयक लैंगिक लक्षण होते हैं। अगला प्रश्न है, अंडाशय के भीतरी ऊतक को क्या कहते हैं? यानी अंडाशय का जो अंदर का ऊतक होता है, आंतरिक सतह होती है, उस ऊतक को क्या कहा जाता है? तो अंडाशय के भीतरी ऊतक को स्ट्रोमा कहते हैं। यह तंतुमय सघन संयोजी ऊतक का बना होता है। जो अंडाशय का भीतरी स्तर होता है उसे स्ट्रोमा कहा जाता है और तंतुमय संयोजी ऊतक का बना होता है। अगला प्रश्न है, एस्ट्रोजन हार्मोन्स कहाँ बनता है तथा इसका कार्य भी बताइए। तो एस्ट्रोजन हार्मोन्स का निर्माण ग्राफियन पुटिकाओं में भरे द्रव में होता है। जो एस्ट्रोजन हार्मोन है ये स्त्री में पाया जाता है, यानी कि ये मादा जनन हार्मोन होते हैं। और एस्ट्रोजन हार्मोन का निर्माण होता कहाँ है? तो ग्राफियन पुटिकाओं के भरे द्रव में होता है। और इस हार्मोन्स के कारण द्वितीयक लैंगिक लक्षण विकसित होते हैं। नहीं, औरतों में मादा हार्मोन्स कौन कौन से होते हैं? प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन, ये मादा लिंग हार्मोन्स होते हैं। अगला प्रश्न है, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन कहाँ बनता है? तो यह हार्मोन कार्पस ल्यूटियम नामक अंतःस्रावी ग्रंथ में बनता है। अगला प्रश्न है, लेडिंग की कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं? तो आप बताएंगे लेडिंग कोशिकाएं वृषण में शुक्र जनन नलिकाओं के बीच संयोजी ऊतक में स्थित होती है। अगला प्रश्न है, नर हार्मोन्स के नाम बताइए। तो नर हार्मोन्स के नाम क्या होंगे? टेस्टोस्टेरॉन और एंडोस्टेरॉन, ये नर हार्मोन्स होते हैं। जबकि मादा हार्मोन्स मैंने क्या बताए थे? एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन, याद रखेंगे आप लोग, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, नर में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास इन हार्मोन्स के नियंत्रण में होता है। तो बताएंगे नर में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास टेस्टोस्टेरॉन और एंडोस्टेरॉन हार्मोन्स के नियंत्रण में होता है, यानी जो नर जनन हार्मोन्स होते हैं इनके नियंत्रण में, इनके कंट्रोल में होता है। अगला प्रश्न है, नर हार्मोन्स का निर्माण कहाँ होता है? यानी इन हार्मोन्स का निर्माण कहाँ होता है? तो ये हार्मोन्स लेडिग की कोशिकाओं में बनते हैं। अगला प्रश्न है, कार्पस ल्यूटियम क्या है? कार्पस ल्यूटियम क्या है? तो यह एक अंतःस्रावी ग्रंथि होती है जिसका निर्माण अंडाशय से डिंबोत्सर्ग के बाद होता है।
चलिए अब आनुवांशिकता से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख लेते हैं।
मेंडल का पूरा नाम बताइए। तो मेंडल का पूरा नाम ग्रेगर जॉन मेंडल है, ग्रेगर जॉन मेंडल। अगला प्रश्न है, मटर का वानस्पतिक नाम क्या है? तो मटर का वानस्पतिक नाम पाइसम सटाइवम है। ऐसे ही सरसों का वानस्पतिक नाम बहुत एग्जामिनर पूछता है, तो सरसों का वानस्पतिक नाम ब्रेसिका कंप्रेस्टिस, ब्रेसिका कंप्रेस्टिस, मटर का पाइसम सटाइवम। अगला प्रश्न है, आनुवांशिकता का जनक किसे कहा जाता है? आनुवांशिकता का जनक पूछा गया है, तो ग्रेगर जॉन मेंडल को आनुवांशिकता या आनुवांशिकी का जनक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, मेंडल ने मटर के पौधे में कितने लक्षणों का अध्ययन किया था? तो मेंडल ने मटर के पौधे में सात लक्षणों का अध्ययन किया था। अगला प्रश्न है, किन विशेषताओं के कारण मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए मटर का पौधा चुना था? प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मटर के पौधे आसानी से उगाए जा सकते हैं, इसमें विभिन्नताएं अधिक होती हैं, स्वपरागण या परपरागण दोनों सफल हो जाते हैं इसमें, और पौधों की जीवन जो अवधि है वो दो या तीन माह में पूर्ण हो जाने के कारण पीढ़ी के परिणाम जल्दी प्राप्त हो जाते हैं, इसलिए इन्होंने मटर के पौधे को चुना था। अगला प्रश्न है, द्विसंकर क्रॉस से क्या अभिप्राय है, यानी द्विसंकर क्रॉस किसे कहा जाता है, डाई हाइब्रिड क्रॉस किसे कहते हैं? तो आंसर होगा, जिस क्रॉस या संकरण में दो भिन्न लक्षणों का अध्ययन किया जाता है उसे द्विसंकर क्रॉस कहा जाता है। जिस क्रॉस या संकरण में, चाहे आप क्रॉस कहिए चाहे संकरण कहिए, में दो भिन्न लक्षणों का अध्ययन करते हैं उसे ही द्विसंकर क्रॉस कहते हैं। अगला प्रश्न है, द्विसंकर क्रॉस से संबंधित नियम का नाम बताइए, यानी इस पर बिल्कुल आधारित नियम कौन सा था? तो स्वतंत्र अभ्युवन का नियम था, ये मेंडल का नियम है। अगला प्रश्न है, मेंडल के द्विसंकर क्रॉस की एफ टू पीढ़ी में पौधे किस अनुपात में प्राप्त हुए? मेंडल के द्विसंकर क्रॉस में एफ टू पीढ़ी में पौधे किस अनुपात में? तो नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक के अनुपात में प्राप्त हुए। अगला प्रश्न है, जीनोटाइप व फिनोटाइप क्या है? जीनोटाइप क्या है और फिनोटाइप क्या है? तो आनुवांशिक रचना के आधार पर पौधों के प्रकार को जीनोटाइप कहा जाता है और बाह्य लक्षणों के आधार पर पौधों के प्रकार को फिनोटाइप कहा जाता है। अगला प्रश्न है, एक संकर क्रॉस की एफ टू पीढ़ी में फिनोटाइप व जीनोटाइप अनुपात कितना होता है? तो एक संकर क्रॉस में एफ टू पीढ़ी में फिनोटाइप का अनुपात तीन अनुपात एक तथा जीनोटाइप अनुपात एक अनुपात दो अनुपात एक होता है। अगला प्रश्न है, मेंडल के नियमों की क्या उपयोगिता है, यानी इनके नियम की उपयोगिता क्या है? तो मेंडल के नियम के आधार पर पौधों की उन्नतशील किस्में तैयार की जाती हैं। चूंकि इन्होंने ये नियम बताए तो क्रॉस के माध्यम से पौधों की उन्नतशील किस्में तैयार की जाती हैं, ये इनके नियम की उपयोगिता है।
चलिए साथ ही साथ रुधिर अथवा ब्लड के क्वेश्चन को भी देख लेते हैं।
मानव में कितने प्रकार के रुधिर वर्ग पाए जाते हैं? रुधिर वर्गों की संख्या बतानी है। तो मानव में चार प्रकार के रुधिर वर्ग पाए जाते हैं, ए, बी, ए बी और ओ। अगला प्रश्न है, रुधिर वर्ग की जीन को किस अक्षर से प्रदर्शित करते हैं? रुधिर वर्ग की जीन को किस अक्षर से प्रदर्शित किया जाता है? तो एल अथवा आई से प्रदर्शित किया जाता है, कैपिटल एल अथवा कैपिटल आई से प्रदर्शित करते हैं। अगला प्रश्न है, किस आनुवंशिक बीमारी से ग्रसित मनुष्यों में लाल व हरे रंग के भेद की क्षमता नहीं होती है? अर्थात जब मनुष्य लाल और हरे रंग में अंतर नहीं कर पाता है तो कौन सी बीमारी होती है? कलर ब्लाइंडनेस, अर्थात वर्णांधता की। अगला प्रश्न है, वर्णांधता रोग की जीन कैसी होती है तथा किस गुणसूत्र पर होती है? तो वर्णांधता रोग की जीन अनुप्रभावी होती है और एक्स लिंग गुणसूत्र पर होती है, एक्स लिंग गुणसूत्र पर। अगला प्रश्न है, विंडोज पीक क्या है? तो विंडोज पीक एक ऐसा आनुवंशिक लक्षण है जिसमें माथे के ऊपर बालों की एक विशेष पंक्ति बन जाती है, विशेष लाइन बन जाती है और मांग के समीप वी की आकृति बन जाती है, यानी बालों में वी की आकृति बन जाती है माथे के ऊपर, उसे ही विंडोज पीक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, विंडोज पीक तथा जीभ को गोल करने के लक्षण की जीन्स कैसी होती है? तो विंडोज पीक तथा जीभ को गोल करने के लक्षण की जीन्स प्रभावी होती है, डोमिनेंट होती है और ऑटोसोम्स पर होती है, प्रभावी होती है और कहाँ ऑटोसोम्स पर होती है। अगला प्रश्न है, मानव में रुधिर वर्गों की खोज से संबंधित किस वैज्ञानिक को नोबेल पुरस्कार मिला? कार्ल लैंडस्टीनर को सन 1930 में मानव के रुधिर वर्गों की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न है, सर्वदाता कौन से रुधिर वर्ग के व्यक्ति हैं? सर्वदाता ऐसा कौन सा व्यक्ति होता है जो सर्वदाता होता है? तो ओ रुधिर वर्ग वाले व्यक्ति सर्वदाता होते हैं। अगर पूछा जाता सर्वग्राही कौन से होते हैं, तो सर्वग्राही ए बी रुधिर वर्ग वाले सर्वग्राही, ओ वाले सर्वदाता, ए बी सर्वग्राही। अगला प्रश्न है, किसी दंपति के बच्चे चारों रुधिर वर्गों ए बी, ए बी और ओ के ही हों तो दंपति का रुधिर वर्ग क्या होगा? तो ऐसे दंपति में एक का रुधिर वर्ग ए तथा दूसरे का रुधिर वर्ग बी होगा, तभी उनके बच्चों में रुधिर वर्ग ए बी, ए बी व ओ हैं। अगला प्रश्न है, वर्णांधता के समान ही दूसरा आनुवंशिक रोग कौन सा होता है? तो जैसे वर्णांधता आनुवंशिक रोग है, जेनेटिक डिसीज है, उसी तरह से हीमोफीलिया रोग भी आनुवंशिक रोग होता है या जेनेटिक डिसीज होता है। और इस रोग में होता क्या है हीमोफीलिया में? तो हीमोफीलिया में रुधिर का थक्का नहीं जमता है या बहुत देर से जमता है, उसे ही हीमोफीलिया कहा जाता है। यदि माता व पिता दोनों ओ रुधिर वर्ग के हों तो उनकी संतानें कितने रुधिर वर्ग वाली होंगी? तो उनकी सभी संतानें रुधिर वर्ग ओ की होंगी। अगर माता और पिता का रुधिर वर्ग ओ है तो उनकी संतानों का रुधिर वर्ग भी ओ ही होगा।
चलिए अब रोगों से जुड़े कुछ प्रश्न को देख लेते हैं।
अमीबीय पेचिस किससे होती है? अमीबीय पेचिस एंट अमीबा हिस्टोलिटिका से होती है और एंट अमीबा हिस्टोलिटिका प्रोटोजोआ संघ का जंतु है। अगला प्रश्न है, प्लाज्मोडियम द्वारा मानव में कौन सा रोग होता है? तो प्लाज्मोडियम के द्वारा मानव में मलेरिया रोग होता है, मलेरिया रोग। अगला प्रश्न है, प्लाज्मोडियम किस प्रकार का परजीवी है? तो प्लाज्मोडियम विभिन्न जाति मनुष्यों में अंतः परजीवी या अंतरकोशिकीय परजीवी होता है, यानी अंतः परजीवी है। अगला प्रश्न है, मलेरिया रोग के प्रमुख लक्षण बताइए। मलेरिया रोग में यानी मलेरिया बुखार आता है तो उसके लक्षण कौन-कौन से होते हैं? तो मलेरिया रोग में रोगी को तेजी से कपकपी के साथ बुखार आता है, यानी जाड़ा लगता है बहुत तेजी के साथ, तब बुखार आता है, शरीर कांपने लगता है, कुछ समय बाद अत्यधिक पसीना निकलता है और ताप कम हो जाता है तथा कमजोरी का अनुभव होता है और थोड़े समय के बाद ठंडी कपकपी के साथ फिर से बुखार चढ़ता है। तो ये रोग लक्षण प्रकट होते हैं। अगला प्रश्न है, एस्केरिस कहाँ पाया जाता है? एस्केरिस कहाँ पाया जाता है बताना है। तो एस्केरिस मनुष्य, सुअर, भेड़ आदि की आंत में परजीवी के रूप में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, दाद या रिंगवर्म शरीर के किस अंग का रोग है? तो दाद या रिंगवर्म शरीर के त्वचा का रोग है। जो हमारा अध्यावरणी तंत्र होता है, त्वचा है, ये इसका रोग है, यानी कि त्वचा में ये होता है, चाहे दाद हो, खाज हो, खुजली हो, आता हो, ये कवक जनित रोग होते हैं और कहाँ पर होते हैं? तो हमारी त्वचा में हो जाते हैं। अगला प्रश्न है, दाद किस रोगाणु द्वारा होता है? तो दाद कवक जनित रोग है, फंजाई के द्वारा फैलता है और कौन से होते हैं? ट्राइकोफाइटन, माइकोस्पोरम तथा एपिडोडर्मोफाइटन आदि के द्वारा ये दाद होता है। अगला प्रश्न है, एस्केरिस एक लिंगी जंतु है अथवा द्विलिंगी? एस्केरिस एक लिंगी जंतु है या द्विलिंगी? तो एस्केरिस एक लिंगी जंतु होता है। ऐसा जंतु जिसमें एक ही लिंग पाया जाता है, चाहे वो नर हो चाहे मादा, तो उसे एक लिंगी कहा जाता है। और ऐसा जंतु जिस जीव में एक ही जीव में नर तथा मादा दोनों जनन अंग पाए जाते हैं तो उसे द्विलिंगी जीव कहा जाता है। जैसे केचुआ द्विलिंगी होता है जबकि एस्केरिस एक लिंगी होता है। तो द्विलिंगी जंतु भी एग्जामिनर पूछ सकता है, तो बताएंगे केचुआ एक लिंगी तो एस्केरिस। आते हैं अगले प्रश्न पर, एस्केरिस के शरीर पर कितनी धारियां होती हैं? तो एस्केरिस के शरीर पर चार लंबी धारियां होती हैं। अगला प्रश्न है, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका कहाँ पाया जाता है? एंट अमीबा हिस्टोलिटिका मनुष्य की बड़ी आंत में पाया जाता है, वहीं पर रहता है और मनुष्य को बीमार करता है, यानी पेचिश नामक रोग उत्पन्न करता है। अभी मैंने प्रश्न में बताया था कि एंट अमीबा हिस्टोलिटिका से अमीबीय पेचिश हो जाती है। और ये किस संघ का प्राणी है? तो ये प्रोटोजोआ संघ का प्राणी है, ये जंतु है। अगला प्रश्न है, किस परजीवी का जीवन चक्र दो पोषधों में पूरा होता है। तो प्लाज्मोडियम वाइवैक्स का जीवन चक्र दो पोषधों में पूरा होता है और इसी के द्वारा मलेरिया रोग होता है। प्लाज्मोडियम वाइवैक्स से मलेरिया रोग होता है। दो पोषधों में पूरा होता है इसका जीवन चक्र, एक तो मनुष्य और दूसरा मादा एनाफिलीज मच्छर।
अगला प्रश्न है, दाद रोग से बचाव हेतु हमें क्या करना चाहिए? तो इसका उत्तर होगा, इस रोग से बचाव के लिए शारीरिक स्वच्छता पर विशेष ध्यान देना चाहिए, यानी शरीर स्वच्छ होना चाहिए, कपड़े धुले होने चाहिए, पूर्णतया सूखे होने चाहिए और जो दूसरे रोगी व्यक्ति हैं उनके सीधे संपर्क से बचना चाहिए, यानी जिनको दाद है उनके संपर्क से बचना चाहिए हमें।
आशा है आप सभी लोगों को सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। समझ में आए हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको प्राप्त होते रहें। धन्यवाद।